शड़ी बार देर राज चंदनगर थानाक शेत्र के एक नीजे एस्पिताल में इलाज के दोरान मरीज की मौत होने के बाद परीजनों ने कई घंटों तक हंगावा किया जिसके बाद बड़ी संक्या में पुलिस बलतराद किया गया वहीं परीजनों को आरब था कि इलाज में लापरवाही के चलते उनके मरीज की मौत हुई है जिसके बाद पुलिस वरा समझाईश देकर रईवार सुभ़म रतक का पोस्माटम भी कराए गया पुलिस का कहना था कि पोस्माटम के रिपोर्ट के बाद ही कुछ साफ हुपाएगा लेकिन शरीर में कई जगह हाथों से ही टांके लगा दिये गए हैं वही परिवार वालों ने डॉक्टरों पर लापरवाही से इलाज करने की बात सामने आई है वही पुलिस ने मर्ग कायम कर आगे की जान शुरू कर दी है साथ तारिक को हमारे बहिया को ओल्टी दस्त की बिमारी हो गए ती जिस कारण से हमने महावीर अस्पताल में जाके उनका इलाज करवाया पहले दिन उनको आईस्यू में रख दिया इलाज करा इलाज में खुछ नहीं आया सर उसके बाद उनने बोला स्वन स्वनुग्राफि करवाई जाए जाए तो ने बोला सर की डाक्टर ने कि पत्री पत्री का इलाज करना पड़ेगा रख दोर्विन से वहीगी ठोडी सी सरचरी होगी चार टाक होगी और फिर उनने जाए जगे हांस सरजरी कर दी और कवल चार-पांच छे टाके ठाके लगा दी लिए उटी दस्त का केस था सर रम्मा खिश दे होना बलाए सब्सक्राइब करने वाले साथ उनके परमचारी बागेगा वहीया वहीया उन्छोटा रहे हैं दीपक रजेले कि इलाज की तो नहीं अलाँ जनी का अभी जन्याज की अबने। उस्ट्राइब करता होगा उसके उस्ट्रीन के दस तरीक को इसकी प्रक्राद कर दो है इन्ट जर्टिंट में कि अविधिशन की जाईगी स्थ्व्यूण मरोज्टी तब आबुलाव रजीले था। उव्र करी 50 साल थे। अधिर सागर फिलस पे रहने वारे थे। सागर फिलस तिया विवारी थे इसके ब़्रश के लिए बढ़ती कर दिखे लिए? इंदौर्फ से हार्दिक प्रजाबत की रिपोर्ट